दूर तक जाना पड़ता है सिर्फ ये जानने के लिए कि नस्ती कौन है वक्त आपका है चाहो तो सोना बना लो चाहो तो सोने में गुजार दो वक्त हाला देखकर बदलता है और अपने मौका देखकर बुरा करने का विचार आए तो कलपे टालो अच्छा करने का विचार आए तो आज ही कर डालो पीट हमेशा मजबूत रखनी चाहिए क्योंकि शावासी और दोखा दोनों पीट पीछे से ही मिलते हैं सचे इंसान को जूटे इंसान से अकसर ज़्यादा सफाई देनी पड़ती है सच को तमीज ही नहीं बात करने की चूट को देखो कितना मीठा बोलता है पर्खो तो कोई अपना नहीं समझो तो कोई पराया नहीं कई बार मन करता है हार मान लूँ लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत लोगों को गलत साबित करना है ये वो दौर है जहां मासुमियत को बेवकुफी कहा जाता है अपनी उम्र और पैसों पर कभी घमंड मत करना क्योंकि जो चीजें गिनी जा सके वो यकीनन खत्म हो जाती है मेरी मंजले मेरे करीब है इसका मुझे एहसास है घमंड नहीं मुझे अपने एरादों पर ये मेरी सोच और होसले का विश्वास है आदी जिन्दगी गुजार दी हमने पढ़ते पढ़ते और सीखा क्या एक दूसरे को नीचा दिखाना जीवन में इतना तो संगर्श कर लेना चाहिए कि अपने बच्चे का आत्म विश्वास बढ़ाने के लिए दूसरों का उधारन न देना पड़े दूसरों के बुरे वक्त पे हसने वालो वक्त जब भी शिकार करता है तो वो हर दिशा से वार करता है माबाप की नसियत सबको बुरी लगती है लेकिन माबाप की वसियत सबको अच्छी लगती है उड़ा देती है नीदे कुछ जिम्मेदारिया घर की रात में जागने वाला हर शक्स आशिक नहीं होता उमीद हमें कभी भी छोड़ कर नहीं जाती बस हम ही उसे छोड़ देते हैं दुनिया के सबसे मुश्किल कामों में से एक है समस्दारों को समझना लोग बदलते नहीं बेनकाब होते हैं कदर करने वाले को हमेशा बेकदर लोग ही मिलते हैं ना किसी के अभाव में जीओ ना किसी के प्रभाव में जीओ ये जिन्दगी है आपकी आप अपने स्वभाव में जीओ अक्सर अकेले पंज से वही गुजरता है जो जिन्दगी में सही फैसलों को चुनता है जिन्दगी की रेस में जो लोग आपको दोड़ कर नहीं हरा पाते वही आपको तोड़ कर हराने की कोशिश करते हैं उपर वाला मौच में आए तो सरताज बना देता है और जरासी नजर फेर ले तो महताच बना देता है